हेलो फ्रेंड्स, कभी-कभी हमें बहुत मन होता है ऐसे मौसम में, बारिश के मौसम में कि कुछ अलग खाएं, टेस्टी खाएं, लेकिन रोज़-रोज़ भजिया खाना, पकौड़े खाना सही नहीं है। तो हमने एक स्टीम्ड फूड तैयार किया है। आइए देखिए हम इसे कैसे बनाते हैं। और इसका सारा प्रपोर्शन मैंने लिखा है, तो आप उतना ले लेंगे तो बेटर बनेगा। तो धनिया मैंने बारीक कटिंग करके लिया था, अच्छे से कटिंग करके उसे धो के आप छलनी में डाल दीजिए। पानी निकलने के बाद आप इसे यूज़ करिए, थोड़ा पानी रहेगा तो चलेगा। तो बेसन डाल दिया, धनिया डाल दिया, लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट डाल दिया, नमक डाल दिया। नमक मैंने वन टीस्पून डाला है, हल्दी डाल दिया और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे। लाल मिर्च मैंने कश्मीरी लाल मिर्च लिया है, अगर आप वो तीखा वाला ले रहे हैं तो थोड़ा कम लें, नहीं तो ये ज़्यादा तीखा हो जाएगा। अब गरम मसाला हाफ़ टी स्पून मैंने लिया है, मेरे पास घर में पिसा हुआ था, आप कोई भी ले सकते हैं बाज़ार का भी। अजवाइन डाल देंगे, आमचूर पाउडर डाल देंगे। आमचूर पाउडर मैंने लिया है, आप चाहिए तो चाट मसाला पाउडर डाल देंगे। अब थोड़ा-थोड़ा पानी लेके आप अच्छे से एक थिक रोल बनाएंगे। चिपचिपा हो जाएगा, थोड़ा सा बेसन है इसलिए आप अच्छे से थोड़ा उसे मसल देंगे और पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, नहीं तो बहुत ज़्यादा नरम हो जाएगा। उसके बाद भी आपको लगता है कि थोड़ा नरम हो गया है तो आप थोड़ा सूखा बेसन लेके मिला सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा, अच्छा बनेगा। तो बेसन अगर थोड़ा ज़्यादा भी पड़ गया तो आपका ये चीज़ ख़राब नहीं होने वाली है। तो इस तरीके से अच्छे से दो रोल बना दिए मैंने। अब एक बर्तन में, चौड़े वेसल में आप दो ग्लास पानी ले लेंगे, गर्म होने के लिए रख देंगे और छलनी में इस तरीके से थोड़ा सा तेल लगा के हम ये रख देंगे। अगर हम तेल नहीं लगाएंगे तो नीचे चिपकने लगेगा, इसलिए थोड़ा सा तेल लगाना ज़रूरी है। आपने देखा इसमें हमने सोडा नहीं डाला, कुछ नहीं डाला, इसलिए ये हमारे पेट को तो नुकसान करता ही नहीं है और बहुत अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करिए। इस तरीके से हमने इसे छलनी में रख दिया, उधर पानी गर्म होने के लिए रख दिया था, हमने ये डाल दिया। उसके बाद आप उस पर लिड रख देंगे और स्टीम होने देंगे। पंद्रह मिनट लगते हैं इसको स्टीम होने के बाद। आप इस तरीके से एक नीफ डाल देंगे इसके अंदर, चेक करेंगे अगर उस चाकू में बेसन चिपक रहा है तो चार पाँच मिनट और स्टीम होने देंगे, नहीं तो गैस बंद करके उसे छोड़ देंगे। उसे ठंडा होने देंगे, एक दो घंटा उसे छोड़ देंगे और उसके बाद इस तरीके से रोल लेके किसी भी चॉपिंग बोर्ड पे या जो हमारा पाटला रहता है उस पर इस तरीके से चौड़े चौड़े पीसेस कर लेंगे। ठंडा होने से क्या होता है, आपका बेसन और धनिया उसमें चिपकता नहीं है। अब एक कढ़ाई ले लेंगे, अच्छे से तेल गरम करेंगे और उसमें इनको डीप फ्राई करेंगे।
एकदम से कलर चेंज हो जाता है तो ज़्यादा नहीं करना है, आपको दिखेगा, पहले एक दो पीस करके देखिए, अच्छा सा कलर आ जाता है, उसका चेंज हो जाता है, आप उसे निकाल लेंगे। कड़क हो जाएंगे, क्रिस्पी हो जाएंगे और तेल बहुत नहीं के बराबर एब्जॉर्ब करते हैं, क्योंकि हमने इसमें बिल्कुल भी ऑयल नहीं डाला है। जब हमने बनाया था उसमें हमने सोडा नहीं डाली है। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। तो इस तरीके से हम इन्हें फ्राई करेंगे। जल्दी जल्दी फ्राई हो जाता है और तेल बिल्कुल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो ये बिल्कुल कम तेल की रेसिपी, टेस्टी, क्रिस्पी, बारिश के मौसम में तो खा के मज़ा आ जाएगा। तो आप इसे ट्राई करिए। ग्रीन चटनी सॉस के साथ आप इसे खा सकते हैं। आप देखिए बिल्कुल भी तेल नहीं है। और इस तरीके से आप करते जाएंगे, थोड़े-थोड़े पीसेस निकालते जाएंगे। आप देखेंगे प्लेट पे आपको बिल्कुल भी एक्स्ट्रा ऑयल नहीं दिखेगा। सारे फ्राई हो गए हमारे। अब हम इन्हें सर्व करेंगे चटनी के साथ। आप चाहें तो और भी सॉसेस के साथ खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो मुझे सब्सक्राइब करिए और फॉलो करिए। Thank you.